कोविड नाइटीन से जद्दो जहत के बीच नौइडा में जिन्दगी धीरे धीरे पट्री पर लाने की कोशिश शुरू हो गई इसकी शुरुआत हुई है सैमसंग इलेक्ट्रोनिक्स के प्लांट से नौइडा के सेक्टर 81 स्थित सैमसंग इलेक्ट्रोनिक्स के प्लांट में अब काम शुरू हो गया शुक्रवार को 3,000 मजदूरों के साथ कम्पनी ने कामकाज शुरू कर दिया इन सभी कर्मचारियों को बसों के जरीए फैक्टरी तक लाया गया था COVID-19 की वजह से देश इस वक तीसरे दौर के लॉकडाउन में अर्थिवेवस्था को पट्री पर लाने के लिए इस लॉकडाउन में सरकार ने कुछ छूट दी इनी छूटों में एक है सीमित कर्मचारियों के साथ काम करने की मंजूरी नौइडा के सेक्टर 81 स्थित सैमसंग की ये फैक्टरी 35 एकड में फैली इस फैक्टरी का उधगाटन प्रधानमंत्री नरेंडर मोदी और दक्षर कोरिया के राष्टपती मून जे इन ने किया था ये दुनिया की सबसे बड़ी मुबाइल मैनुफाक्चरिंग यूनिट है बता दे कि Greater Noida Authority ने गुरुवार को 155 कमपनियों और 51 बिल्डरों को काम की मन्जूरी दी यहाँ तक कुल 417 कमपनियों और 92 बिल्डरों को काम की अनुमती मिल चुकी है Dedicated Fret Corridor और Open Mobile Company को भी काम की अनुमती दी गई गुरुवार को काम के लिए 668 कमपनियों और 55 बिल्डरों ने काम के लिए आवेदन किया था बिल्डरों के 4 आवेदन रिजेक्ट हो गए बंद पड़े रोजगार को शुरू करने के लिए Noida Authority के पास लगभग 2200 इंडस्ट्री ने अपलाई किया था अगर जिले में COVID-19 के मरीजों के बारे में बात करें तो गौतम बुधनगर में गुरुवार को भी 10 नए मरीज मिले जिन में से 5 अस्पताल के कर्मचारी गौतम बुधनगर में COVID-19 के मरीजों का अकड़ा 200 पार कर चुका है जिसमें अच्छी खबर यह है कि 109 मरीज ने इस बीमारी को मात दे दी है और अपने घर लोट चुके है